सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं हम Bank Nifty, Nifty and midcap Nifty के बारे में कि आपको यहाँ पर किस तरह से कामकाज करना चाहिए। आप जानते हैं कि आज आपकी आ, muhurat trading है। muhurat trading का मतलब वैसे तो प्रीवियस दीपावली के दिन ही muhurat trading की जाती थी, बट इस बार आपकी दीपावली के एक दिन बाद आपकी muhurat trading हो रही है। और उसका जो आपको टाइमिंग पता चला होगा कि मतलब छः से आपका सात बजे तक आपका ट्रेडिंग होता है। यहाँ पर एक घंटे की ट्रेडिंग है, इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा कि आप यहाँ पर कोई सौदा ज़्यादा लें या कोई सौदा आप बहुत टाइम तक होल्ड पाएँ या कुछ भी। देखिए, मैक्सिमम टाइम आपका चार्ट बताने से पहले मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि muhurat trading के दिन क्या होता है कि जब ज़्यादा यहाँ पर वॉल्यूम नहीं होते, ज़्यादा लोग आपके मार्केट में एक्टिव नहीं रहते, वहाँ पर आपके वॉल्यूम बहुत कम होते हैं। जब वॉल्यूम कम हो गए तो ऑब्वियस बात है कि आपकी जो मार्केट है मैक्सिमम टाइम वो आपकी साइडवेज ही रहने की कोशिश करती है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसको मिलता है? ऑप्शन सेलर को। ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन सेलर को यहाँ पर सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। अब ऑप्शन सेलर का क्यों बेनिफिट मिलेगा उसका रीजन मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा समझाता हूँ। देखिए, आपका जो विक्स है ना वो अराउंड आपका 15 के ऊपर चला गया, ठीक है। आपका जो विक्स है आप देखे होंगे कि आपका 50 पॉइंट अराउंड आपका 50 के करीब चल रहा है। चलिए, तो हुआ क्या है कि आपके जो ऑप्शन के प्राइस हैं, ठीक है, चाहे आप Bank Nifty ले लीजिए, Nifty ले लीजिए, चाहे जो भी ले लीजिए, लेटेस्ट टाइम से जो पहले आपके जब विक्स आपका 12 चलता था, 12 चलता था, उस टाइम आपके जो ऑप्शन के प्राइस होते थे एटीएम के, वो होते थे मान लीजिए तीन सौ पचास रुपये, ठीक है, यही होते थे। बट अभी जो लेटेस्ट टाइम में आपका जो ऑप्शन का प्राइस चल रहा है एटीएम का, वो हो रहा है आपका करीब यहाँ पर 400 से लेकर के साढ़े चार सौ, मतलब 100 पॉइंट लगभग आपका यहाँ पर ऑप्शन का प्राइस बढ़ा हुआ है। तो ये जो ऑप्शन का प्राइस बढ़ता है, आप जानते हैं कि इसमें विक्स का सबसे बड़ा अहम रोल होता है, साथ साथ आपका आईवी का बहुत अहम रोल होता है, ठीक है। आईवी का मतलब एम्प्लॉयड वॉलेटिलिटी, आप इंट्रिंसिक वैल्यू मत समझिएगा, एम्प्लॉयड वॉलेटिलिटी का बहुत बड़ा रोल होता है। और एम्प्लॉयड वॉलेटिलिटी क्या क्यों रोल होता है, क्योंकि मार्केट जब इस तरह से बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल करती है तो आपका आईवी बढ़ता है, उस वजह से आपके ऑप्शन के प्रीमियम भी बढ़ते हैं। तो मार्केट में क्या होता है कि जब आपकी एक तो मान लीजिए कि आपकी आईवी डाउन होगी, ठीक है, आपकी एम्प्लॉयड वॉलेटिलिटी जब डाउन होगी, ठीक है, और साथ में आपका जो विक्स है, ठीक है, जो आपका विक्स है वो भी जब डाउन होगा तो क्या होगा आप बताइए खुद। मार्केट भले आपकी थोड़ा थोड़ा ऊपर जाती रहे, आपने यहाँ पर कॉल बाई किया है, बट उतना बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा जितना आपके मार्केट के मूवमेंट में बेनिफिट मिलना चाहिए। सेम यही कंडीशन आपकी अपोजिट टाइप में होगी। जब मार्केट मान लीजिए कि नीचे धीरे धीरे जा रही, धीरे धीरे जा रही, तो आपको पुट आपने यहाँ पर बाई किया है, आपको उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा जो आपको रियल टाइम में बेनिफिट मिलना चाहिए। जहां पर मान लीजिए आपने कोई ऑप्शन को तीन सौ रुपये में बाई किया है, अब मार्केट आपके डायरेक्शन में मान लीजिए हंड्रेड पॉइंट यहाँ पर चली गई, ठीक है, तो जहां पर आपको यहाँ पर पचास पॉइंट का आपको प्रॉफिट होना चाहिए था, बट यहाँ चूंकि विक्स आपका बढ़ा हुआ है, आईवी भी बढ़ी हुई है, और अगर ये आईवी डाउन होती है और विक्स भी डाउन होता है तो आपको यहाँ पर पचास पॉइंट ना मिलके आपको मैक्सिमम यहाँ पर तीस पॉइंट का ही प्रॉफिट होगा। और अगर मार्केट साइडवेज चली गई तो आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस हैं।
वापस बता रहा हूं, इसके क्यों नुकसान होने के चांसेस, क्योंकि आपके विक्स आपका डाउन होगा और साथ में आपकी आईवी भी डाउन होगी। ये क्लियर आपको समझ में आया? बहुत से लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं, बोला सर मार्केट ऊपर जा रही है, ऐसा हो रहा है, बट यहाँ पर आपका ऑप्शन का प्रीमियम नहीं बढ़ रहा है और ऑप्शन के प्राइस भी बहुत महंगे हैं। देखिए उसका रीजन एक ही होता है, विक्स आपका बहुत ज़्यादा बढ़ा होना और आईवी आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ी होना। और आईवी कब बढ़ती है आप जानते हैं, जब कोई या तो इवेंट आता है या तो आपका कोई डर होता है मार्केट के अंदर, या तो बहुत ज़्यादा मार्केट वोलेटाइल होती है, तब जाके आपकी आईवी बढ़ती है। समझ गए, ये आपको पॉइंट क्लियर हुआ। चलिए, तो इसी बेस में हम यहाँ पर ज़्यादा चार्ट के बारे में ज़्यादा यहाँ पर डिस्कशन नहीं करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं आपको एक घंटे का ट्रेड करना है, एक घंटे का, ठीक है। तो एक घंटे में आप क्या ही कर लेंगे, समझ रहे हैं मैं जो बोलना चाह रहा हूँ। तो इसमें आपको करना क्या है वो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। पर्सनली मैं उनसे ये बोलना चाहता हूँ कि जो न्यू इन्वेस्टर हैं, जो न्यू इन्वेस्टर हैं इस मार्केट के अंदर आए हैं, न्यू ट्रेडर हैं, जो आपके लेडीज हैं, ठीक है, जो घर में रहती हैं या जो हाउस वाइफ हैं या जो, जो भी स्टूडेंट है जो क्लास मतलब इस मार्केट के अंदर सोचते हैं कि चलो मैं थोड़ा सा टाइम व्यतीत करूं, उनके लिए मैं स्पेशली आपको ये बताऊंगा कि आपको आज के दिन मतलब जो आपका छः से सात बजे आपका muhurat trading होगा, आज के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या आपको ले करके रखना चाहिए जो कि आपके लाइफ टाइम तक इस मार्केट के अंदर काम आएगा। और आप यकीन करिए कि अगर आपके पास अमाउंट है ठीक ठाक, आपने इन्वेस्टमेंट करते हैं आप, क्योंकि मार्केट भी आपको पता है कि मार्केट भी लगभग ठीक ठाक गिरी हुई है, तो अगर आज के डेट में आप यहाँ पर थोड़ा बहुत पैसा डालते हैं तो यकीन मानिए कि आने वाले दिनों में वो अच्छा आपको रिटर्न दे करके जाएगा, समझ रहे हैं। तो ये इंट्राडे ट्रेड से अच्छा है कि ठीक है आप करते हैं डेली टू डेली जो भी कर रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है, आप करिए, उसके लिए देखिए वो तो आपकी मर्जी है, आप कमाना नहीं है। बट मैं ये चाहता हूं कि आप उस इंट्राडे ट्रेड के साथ साथ आप यहां पर आपके दस हज़ार, बीस हज़ार, जो भी तीस हज़ार है, चाहे आपको जहां से मिले, यकीन करिए जहां से मिले, जहां से मिले का मतलब ये कि आपको जब इंट्राडे ट्रेड के लिए आप यहाँ पर किसी से कर्ज ले सकते हैं, कहीं से इधर उधर से पैसा मतलब विड्रॉल कर सकते हैं, तो आप इन्वेस्टमेंट के लिए क्यों पैसा नहीं ले सकते? आप इन्वेस्टमेंट के लिए क्यों अपने मतलब एफ डी या जो भी है उस सिस्टम से आप क्यों यहाँ पर नहीं डाल सकते पैसा? क्योंकि आप जानते हैं कि मार्केट में रिटर्न एक अच्छा आपको मिलता है। आपको ये भी पता है कि अगर आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न जनरेट होता है, तो क्यों नहीं इसमें हमको डालना चाहिए। और मैं आप सबसे उम्मीद करता हूं कि आज आप मतलब muhurat trading के दिन ज़्यादा इंट्राडे ट्रेड के चक्कर में ना पड़ करके आप कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करेंगे। अब वो मैं आपको बताता हूं इन्वेस्टमेंट आपको करना किसमें है, ठीक है। चलिए फिर भी मैं चार्ट के चार्ट में आपको बता देता हूं कि आपको चार्ट में अगर आपको इच्छा ही होगी तो आपको ट्रेड किस तरह से करना है, यहाँ पर थोड़ा सा समझिएगा। देखिए बहुत सिंपल है, आपका Bank Nifty का चार्ट है, Bank Nifty यहाँ पर आपकी क्लोजिंग दिया है, आप देख रहे होंगे, जो कि क्लोजिंग आपका यहाँ पर आ रहा है। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन के माध्यम से आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि आपका जो क्लोजिंग लगभग आया है वो इस जगह आया है, मतलब fifty one thousand five hundred सेवन ज़ीरो के अराउंड में। ये एक अच्छा क्या है आपका एरिया है, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया है, समझ रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको कल बताया भी था कि मार्केट आपकी किसी भी कंडीशन में इसके लो को ब्रेकडाउन करेगा तो आपका नीचे जाएगा, तो यहाँ पर अभी मार्केट आपकी पहुँच चुकी है, ठीक है, ओके। अब नीचे का अगर आप यहाँ पर मार्केट में एक ट्रेंड लाइन ड्रा करते हैं तो ट्रेंड लाइन आप हॉरिजॉन्टल लाइन उठाइएगा, इस जगह आप इसको लो को मार्क आउट कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए मैं सिंपल आपको बताता हूँ, इस एरिया में तो आपको ट्रेड ही नहीं करना है, और मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट मैक्सिमम टाइम साइडवेज रहेगी, तो इस एरिया में जब तक आपका Nifty रहे, Bank Nifty रहे, प्लीज़ यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेड को अवॉइड करें। हाँ ठीक है, अगर मान लीजिए कि आपको ट्रेड करने का मन है तो यहाँ पर अगर रेंज में खुल करके ऊपर ब्रेकआउट करता है, आप यहाँ पर एक बार सीई की तरफ जा सकते हैं, बट प्लीज़ यहाँ पर ज़्यादा देर तक बिल्कुल होल्ड नहीं करना है आपको, या यकीन करिए आपको प्रॉफिट यहाँ पर बहुत कम मिलेगा। तो आप यहाँ पर कॉल की तरफ जा सकते हैं, आपको लगभग यहाँ पर 200 पॉइंट का ऊपर की तरफ मूवमेंट है, जो कि यहाँ पर रेंज निकल करके आ रही है 51,800 तक का, ठीक है, ऊपर के लेवल की मैं बात करूँ तो। अब बात करते हैं नीचे के लेवल में, तो नीचे में भी आपका जैसे कि मान लीजिए मार्केट यहाँ पर ओपन हो, यहाँ पर, अब यहीं पर ओपन होकर के अगर नीचे नीचे जाने लगे तब तो ठीक है, आप यहाँ पर पुट के बारे में सोचिए, कोई दिक्कत नहीं। 51,500 के नीचे जैसे ही निकलता है आपका Bank Nifty, आप बिल्कुल पुट के बारे में सोच सकते हैं। पहला टारगेट, पहला तो लेवल आपका यही होगा। अगर इसके नीचे भी जाए तो आपका जो नेक्स्ट लेवल यहाँ पर मुझे दिख रहा है वो 51,200 तक का दिख रहा है, मतलब यहाँ तक कि आपकी टारगेट है, इससे ज़्यादा मैं बड़ा टारगेट आपको नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। तो यकीन करें अगर इस जगह मार्केट खुले आपका टॉप में, तभी आप यहाँ पर पुट बाई करें, और टॉप में खुल करके अगर टॉप में खुल करके अगर इसका ब्रेकआउट करता है तो आप यहाँ पर कॉल के भी तरफ जा सकते हैं। वापस बोल रहा हूँ, यहाँ पर आपको ऐसा सोच के बिल्कुल यहाँ पर ट्रेड नहीं करना है कि मैं यहाँ पर ज़्यादा टाइम तक होल्ड करूंगा। देखिए यहाँ पर क्विक आपका जो भी होगा, क्विक स्कैल्पिंग होगी, क्विक आपकी एक्टिविटी होगी, तभी आप यहाँ पर पैसा बना पाएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं है। देखिए मैं वो अब वीडियो आपको ट्रेड के लिए मैं आपको कल बताऊंगा, जो कि फिर आप मंडे को ट्रेड करेंगे। यहाँ पर ज़्यादा आज एक्टिविटी नहीं होगी, ये ध्यान में रखें, ठीक है। वापस आपको एक ट्रेंड लाइन के माध्यम से यहाँ पर ट्रेंड लाइन आपको ड्रा करके दिखाता हूँ। तो ट्रेंड लाइन आप इस टॉप से लेकर के, ये जो आपका टॉप दिख रहा है ना ऊपर, ये वाला, इस टॉप से आप एक ट्रेंड लाइन ड्रा करें, ये आपका एक ट्रेंड लाइन होगा। देखिए वापस आपको बता रहा हूँ मार्केट जो स्ट्रक्चर, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर 51,800 तक के लेवल आपको बताया हुआ है कि हो सकता है मार्केट जा करके इसका रेजिस्टेंस ले यहाँ पर, इसके बाद जो एक्टिविटी करेगी तो हम यहाँ पर देखेंगे, राइट। तो बस इतना ही है Bank Nifty, बाकी कुछ नहीं है, ध्यान रखें। यहाँ पर ज़्यादा आपको वापस बोल रहा हूँ इंट्राडे ट्रेड के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े, ठीक है। तो ये आपका हो गया Nifty में, और सॉरी Bank Nifty में चलते हैं। साथ साथ यहाँ पर थोड़ा सा Midcap nifty में भी डिस्कशन करेंगे। Midcap nifty का भी सेम चार्ट है, आप देख लीजिए। यहाँ पर आपका क्या हुआ था, यहाँ से ये बार बार आपका सपोर्ट लिया, इस सपोर्ट को बड़े तेजी के साथ ब्रेकडाउन किया। ब्रेकडाउन करने के बाद आपका क्या हुआ, वहाँ से लगभग रिकवरी किया है, और जो ये सेलिंग नेक्स्ट सेलिंग पॉइंट थी वहीं पर आपका Midcap nifty ने आकर के क्लोजिंग दिया। तो ये रेजिस्टेंस एरिया है, ध्यान रखें, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया जहां पर आपकी क्लोजिंग दिया है ना, ये भी आपका रेजिस्टेंस एरिया ही है। अब रेजिस्टेंस एरिया आपका कैसे है, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि भाई रेजिस्टेंस एरिया ये आपका डब्लू पैटर्न बना था, ये आपका रेजिस्टेंस था, यहाँ पर यह सपोर्ट लिया, then ये था कंसोलिडेशन फेज, इसके बाद यहाँ पर भी आपको कंसोलिडेशन था, तो वहीं मार्केट जाकर के आपकी रुकी।
रुकी हुई है। तो अगर इसके ऊपर देखिए आज अगर जैसे यहाँ पर मार्केट खुले ओपन हो, तो मैं आपको ये बोलता हूँ कि आप Nifty में ट्रेड ना करें, Nifty से अच्छा आप midcapnifty में ट्रेड कर लें, Bank Nifty से अच्छा आप, अ, midcapnifty में ट्रेड कर लें, वो ज़्यादा बेस्ट होगा आपके लिए। ओके, तो देखिए इसमें क्या करना है आपको, इस एरिया में जैसे अगर ओपन हो यहाँ पर कहीं, ठीक है, जैसे कि twelve thousand, twelve thousand four hundred आपका ऊपर का लेवल हो गया, नीचे का लेवल आप यहाँ पर मान सकते हैं 12,300 का, ठीक है। इस 100 पॉइंट के अंदर अगर ये ओपन होता है और इनको ब्रेकआउट करता है, किसको ब्रेकआउट करता है यहाँ पर ये देखिएगा, ये आपको जो दिख रहा है ना ये बिक यहाँ पर, तो मार्केट जैसे कि, अ, इसको मैं एक काम करता हूँ 5 मिनट के चार्ट में ले चलता हूँ तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा यहाँ पर समझ में आएगा, ठीक है। ये देखिए 5 मिनट के चार्ट में, ओके। अब देखिए होगा क्या मार्केट में, सिंपल देखिए ये जो आपका कंसोलिडेशन फेज था ना यहाँ पर, ये रेजिस्टेंस भी बना हुआ है और आपका ये सपोर्ट भी बना हुआ है एरिया, ये वाला एरिया आपका देखिए रेजिस्टेंस भी बना हुआ है प्रीवियस और आपका सपोर्ट भी बना हुआ है, ये बना हुआ है ना। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पर 12,400 तक तो आपको अगर कोई एक्टिविटी ना करेंगे तो बहुत बढ़िया होगा। इसके ऊपर अगर निकलेगी मार्केट तो ठीक है, आपका ये जो यहाँ पर गया हुआ है ना, ये ट्रेंड लाइन आपका ऊपर जा दिख रहा है, यहाँ तक जाने की कोशिश करेगा। साथ में ये जो आपकी रेड लाइन बनी हुई है जो कि कल का आपका ओपनिंग था, यहाँ तक जाने की आपकी मार्केट मतलब कोशिश कर सकती है। लेवल आपका यहाँ पर कितना आ रहा है 12,490 तक का, ध्यान रखिए 12,490 तक के आपके midcapnifty के लेवल आ रहे हैं ऊपर की तरफ। नीचे की बात करें तो नीचे आपको कब ट्रेड करना है, तो नीचे आपको देखिए यहाँ पर 12,300 के नीचे, ठीक है। अब ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी देखिए क्या हुआ था, ये देखिए यहाँ पर आपका सपोर्ट लेकर के ऊपर गई थी मार्केट, तो यहाँ इस एरिया तक आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है पुट में। अगर यहाँ पर हो सकता है कि मार्केट आपकी नीचे आए, इस जगह से आपकी कॉल बाइंग आ जाए और मार्केट फर्दर ऊपर चली जाए, तो एक्टिविटी आपको देखना पड़ेगा कि 12,300 के आसपास, ठीक है, क्या एक्शन बन रहा है। अगर यहाँ पर बाइंग आएगी तो वापस हम यहाँ पर एक बार कॉल की तरफ ही जाने की कोशिश करेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ कब तक, जब तक मार्केट आपकी 12,300 तक रहती है तब तक। हाँ, 12,300 के ब्रेकडाउन किया तो यहाँ पर हम अपने क्या करेंगे, कॉल से स्टॉप लॉस लेकर के पुट में बैठ जाएंगे और आपका पुट का जो टारगेट यहाँ पर मुझे दिख रहा है तो इस कैंडल तक का होना चाहिए, जो आपका ये वाली बिक दिख रही वो लेवल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है 12,260 तक का, ठीक है। इससे ज़्यादा कोई बड़ा लेवल नहीं है, मैं वापस आपको बता रहा हूँ, मार्केट ज़्यादा मूवमेंट नहीं करेगी और ना ही करती है आपका किसके दिन, जो आपका muhurat trading होता है, ठीक है। तो I hope आपने समझा होगा, बस यही ट्रेड करना है आपको। मैं आपको वापस बोल रहा हूँ, प्लीज़ Nifty को छोड़ दीजिए और आप मिड कैप में जाएं तो ज़्यादा बेटर होगा। बाकी ठीक है, जिसको ट्रेड करना होगा तो Nifty में भी आप यहाँ पर, आ, ट्रेड कर सकते हैं। देखिए ट्रेड आपकी मर्जी है, आपको करना क्या है, ठीक है। तो Nifty का भी चार्ट देख लीजिए, Nifty में भी सेम वही कार्रवाई हो रही है। यहाँ पर चेक करिए, आपका ये जो पैटर्न बना था मैंने आपको कल बताया भी था कि इस पैटर्न का ब्रेकडाउन करेगा तो आपका कहाँ तक जाएगा। ये पैटर्न है आपका और उस पैटर्न के पास आप देखिए लास्ट में थोड़ी सी बाइंग आई है, तो आपको ये नहीं सोचना है कि नहीं नहीं ये बाइंग आई है तो ऊपर जा सकती है, ठीक है। तो जब भी अभी ये जो आज का हाई है ना, ये वाला जो आज की क्लोजिंग प्राइस है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आपको टारगेट नहीं मिलेगा ऊपर को, हो सकता है ये जो ट्रेंड लाइन आपकी जा रही है ना तो इस तरह से आपकी जा करके यहाँ तक आपका बाइंग दे, बट देखो मज़ा नहीं आएगी इतने में। तो इसलिए मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ कि प्लीज़ थोड़ा सा अवॉइड करें। हम मंडे को ट्रेड करेंगे, बढ़िया यहाँ पर प्लान बना करके उस हिसाब से ट्रेड करेंगे। तो फिलहाल मैं जो आपको बता रहा था कि आपको ट्रेड देखो क्या लेना है क्या नहीं लेना चाहिए, वो थोड़ा सा सुनिएगा प्लीज़। यहाँ पर तो आपको लेने के लिए देखिए कई चीज़ें हैं इस मार्केट के अंदर। अब क्या है, सबसे पहला तो आप देखिए गोल्ड ईटीएफ में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो तो आपका बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, उसके लिए मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल नहीं बोलूँगा, ठीक है। गोल्ड ईटीएफ में अगर आपको करना ही था तो आप प्रीवियस में कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। देखो कोई अगर आप शेयर बाई करते हैं, ठीक है, बहुत से लोग यहाँ पर मेरे को बोलते बोले सर मैं कौन सा शेयर बाई कर लूँ, मैं कौन सा क्या बाई कर लूँ। देखिए अगर आप कोई शेयर बाई करते हैं, ठीक है, तो शेयर के बारे में आप क्या जानते हैं, कंपनी के बारे में आप कुछ भी नहीं जानते, ठीक है। वो कंपनी में कब फ्रॉड हो जाए, कब उसका पता नहीं क्या एनपीए डाउन हो जाए, कब उसकी वैल्यू डाउन हो जाए, कब क्या हो जाए, वो आपको पता नहीं है, नहीं है ना पता। तो आप एक बात बताइए कि आप अपना पैसा यहाँ पर मेहनत गाढ़ी कमाई क्यों यहाँ पर लगा करके, हमने कोई गुनाह नहीं किया है कि मैं इस कंपनी में लगाऊं और ये कंपनी की वजह से मेरा पैसा यहाँ पर डाउन हो। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? भाई मैंने कोई गुनाह तो नहीं किया ना कि मैं यहाँ पर अपना दस हज़ार रुपये लगाया हूँ और दस हज़ार रुपये लगा करके अगर ये कंपनी डाउन हो रही तो हमारा कोई यहाँ गलती नहीं है, इस कंपनी की वजह से हमारा पैसे की वैल्यू खत्म हो रही। तो मैं इस पार्टिकुलर कंपनी में पैसा अपना नहीं लगाना चाहता, मतलब पार्टिकुलर शेयर में मैं अपना पैसा नहीं लगाना चाहता हूँ। मैं उस जगह अपने पैसे को अपना इन्वेस्टमेंट करूंगा जहां पर अगर मान लीजिए कि हंड्रेड, हंड्रेड कंपनियां हैं या पचास कंपनियां हैं, ठीक है। अब उस पचास कंपनी में से अगर दस कंपनी का परफॉर्मेंस अगर गलत भी हो गया तो भी मेरे पैसे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? भाई मान लीजिए कि कोई एक कंपनी है, ठीक है, कंपनी का मतलब आप सिंपल समझिए कि मैं एक किसकी बात कर रहा हूँ, आप Nifty बीज की बात कर रहा हूँ या बैंक बीज की बात कर रहा हूँ या मैं एम ओ एन हंड्रेड की बात करता हूँ। मैंने पिछले कई दिनों पहले आपको एम ओ एन हंड्रेड में रिकमेंडेड किया था, जब उसका रेट आपका कितने में चल रहा था, एक सौ बीस रुपये में चल रहा था, ठीक है। और अगर आज आप देखते हैं तो उसी का रेट लगभग दो से तीन महीना हुआ, उसका रेट लगभग एक सौ सत्तर के अराउंड या एक सौ पैंसठ के अराउंड चल रहा है। तो देखिए इन कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करने से फ़ायदा क्या है, क्योंकि इनमें फ़ायदा क्या है कि आपका पैसा ग्रोथ करना ही करना है इसमें, ये तभी आपका पैसा मतलब ग्रोथ करने में थोड़ा कमी आएगी जब बिल्कुल इंडिया की पूरी ही मार्केट आपकी क्रैश होगी। तो जब पूरा मार्केट क्रैश होगा तो हर जगह का सब सिस्टम ही आपको मतलब क्रैश हो, होता हुआ दिखेगा। कम से कम आपको ये तो पछतावा नहीं रहेगा कि यार यहाँ पर मैंने किसी पार्टिकुलर मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक में डाला या पीसी ज्वेलर में डाला या फलाने में डाला, ढेमका में डाला, तो उसकी वजह से हमारे शेयर की वैल्यू डाउन हो रही, ऐसा नहीं होगा ना। तो मेरा मतलब सिंपल है कि अगर आप Nifty बीज, जो कि सबसे एक अच्छा इन्वेस्टमेंट के लिए एक बीज माना जाता है, ईटीएफ माना जाता है, तो अगर आप Nifty बीज में अपना पैसा डालते हैं, बीज आप देखिए वहाँ पर सर्च करना, जो आपका प्लेटफार्म है वहाँ पर आप लिखना Nifty N I F T Y Nifty बीज, बी डबल ई एस लिखना, ठीक है, Nifty बीज आप लिखना, वहाँ पर आपके आ, उसमें सामने आ जाएगा Nifty बीज। Nifty बीज जैसे आप लिखेंगे उसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो उसकी I think इस समय जो वैल्यू चल रही है वो दो सौ सत्तर रुपये के करीब चल रही है, ठीक है। अब अगर आप Nifty बीज में बाय, मतलब इसका शेयर आपको डायरेक्ट बाय कर लेना, कोई दिक्कत नहीं। जैसे आप कॉल पुट बाय करते हैं ना, तो उसमें उसी तरह से आपको Nifty बीज बाय कर लेना है। अब मान लीजिए उसमें आपके पास पैसे कितने हैं, वो देखो मैं तो बोलता हूँ कि अगर आपके पास हज़ार रुपये भी है ना तब भी आप बाई करो, कोई दिक्कत नहीं, पड़ा रहेगा, क्या दिक्कत है, वो आपका कैपिटल तो सेव है ना। तो आप इसको बाई करें। अब इसमें बाई करने के फायदे क्या हैं वो थोड़ा सा सुन लीजिए। देखिए कोई भी बाई करने से पहले मैं अगर आपको रिकमेंड दे रहा हूँ तो उसका रीजन क्या है, वो रीजन आपको जानना जरूरी है, तभी आप बाई करें। अगर आपको नहीं लगता नहीं नहीं ये ठीक नहीं, तो आप बिल्कुल बाई मत करें। मैं आपको पर्सनली ये नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं नहीं आप बाई ही करो, बाई ही करो, ये मेरा पर्सनल उसमें ओपिनियन कुछ नहीं है कि नहीं आप बाई ही करो। क्योंकि मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करता हूं और मैं, मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, मैं जो देख रहा हूं प्रीवियस कई सालों से, उस हिसाब से मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट चीज़ ये आपका है किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से अच्छा। अब इसका रीजन क्या है, देखिए Nifty आपकी जानते हैं आपको पचास मोस्ट जो आपकी कंपनियां होती हैं ना, पचास कंपनी, उसके अंदर आपका Nifty कामकाज करता है। ठीक है, Nifty जो कामकाज करता है वो इंडिया की जो पचास बेस्ट कंपनी होती है उसके अंदर कामकाज करता है, ये आपको पता चलता है ना। चलो, तो उसमें जितने भी शेयर हैं, आप मान लीजिए पचास शेयर हैं, उन सबकी वैल्यू आपकी किसमें जाती है, Nifty बीज में जाती है। तो जो Nifty बीज अगर आप खरीद लेते हैं तो आपके Nifty बीज में जो भी आपने पैसा इन्वेस्टमेंट किया, मान लीजिए यहाँ पर आपने दस हज़ार रुपये आपने इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, तो ये जो दस हज़ार रुपये है ना, ये आपका पूरे के पूरे पचास कंपनी में आपका पैसा चला जाएगा। क्लियर हो रहा है? पचास पूरे शेयर में आपका पैसा चला जाएगा। आपका ऐसा नहीं रहेगा कि नहीं नहीं यहाँ पर रिलायंस है, रिलायंस एक अच्छी कंपनी तो आपका रिलायंस बस में शेयर आपका पैसा जाएगा, या एच डी एफ सी एक ऐसी कंपनी जो एच डी एफ सी में पैसा जाएगा, या आई सी आई सी आई बैंक इसमें है तो ऐसी, ऐसा नहीं है। पचास के पचास कंपनी में आपका पैसा ये डिवाइड हो जाएगा, आपका जो दस हज़ार रुपये है। क्लियर हो रहा है? अब उसमें कितनी किसकी यहाँ पर क्या है, आपका वेटेज है, कितना किसका वेटेज है, उस, उस वेटेज के मुताबिक आपको यहाँ पर पैसा आपका डिवाइड हो जाता है। हो सकता है कि आपका रिलायंस में आपका यहाँ पर दस रुपये लग जाए आपके हज़ार में से, आपका H D F C bank में आपका बीस रुपये लग जाए, आपका आई सी आई सी आई बैंक में आपका पचास रुपये लग जाए। इस तरह से जितनी भी कंपनी है सभी में आपका पैसा वहाँ पर डिवाइड हो जाता है। ये एक बात क्लियर हुई, आपको समझ में आया। अब आप जब पैसा आपका यहाँ पर मान लीजिए कि डिवाइड हो गया, ठीक है, आपका दस हज़ार रुपये जो था आपका यहाँ पर पचास कंपनियों में आपका डिवाइड हो गया। अब आप खुद बताइए कि यहाँ पर अगर आपका दस कंपनी यहाँ पर आपका निगेटिव परफॉर्मेंस भी करती हैं तो आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, खुद सोचिएगा। क्योंकि चालीस कंपनियां जो हैं, चालीस शेयर आपके अच्छे मूवमेंट कर रहे हैं, मतलब गुड परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो यहाँ पर बताइए क्या आपको दिक्कत आएगी। ठीक है, तो देखो मार्केट के अंदर कभी भी अपना पैसा जो मेहनत की कमाई है उसको ऐसी जगह आपको डालना है जहां पर हमें कोई दिक्कत ना आए। मेरी बात आपको क्लियर हुआ? इतना जो लंबा भाषण मैंने दिया आपको, I hope, उम्मीद करता हूं कि चाहे जैसा भी आप इन्वेस्टमेंट करें, मैं खुशी इस चीज़ से मनाऊंगा कि अगर मेरे कोई नंबर में मेरे को स्क्रीनशॉट भेजेगा और बोलेगा कि सर मैंने आज, आज यहाँ पर मैंने दस हज़ार का Nifty बीज बाई किया या पाँच हज़ार का Nifty बीज बाई किया, दो हज़ार का बाई किया, जो भी आप बाई करें प्लीज़। देखो मैं इंट्राडे ट्रेड के थोड़ा सा खिलाफ रहता हूं, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर समझ नहीं पा रहे हैं कि हमको किस तरह से स्कैल्पिंग करना है, किस तरह से हमको कामकाज करना है, ठीक है, वो सारी चीज़ें हैं। अब वहाँ पर आप पाँच सौ रुपये भी लॉस कर रहे हैं, हज़ार रुपये भी लॉस कर रहे हैं, तो आखिर लॉस तो कर रहे हैं ना, आपकी है तो कमाई ना, यहाँ पर आपकी गाड़ी कमाई है कि नहीं है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा जो इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं उसके साथ आप थोड़ा सा कम जाएं। अभी इन्वेस्टमेंट का टाइम आपका आ रहा है, प्लीज़ इन्वेस्टमेंट करिए। मार्केट आपकी डाउन है, ये ध्यान में रखिए। मेरे से बहुत से लोग पूछ रहे थे सर कब इन्वेस्टमेंट करूँ, तो अभी जैसा मौका आपको कहाँ मिलेगा बताइए। तो एटलीस्ट आप, अगर आपके पास मान लीजिए कि यहाँ पर पचास हज़ार का कैपिटल है आपके एफडी में या आपके सेविंग में, तो कम से कम आप यहाँ पर बीस हज़ार तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं ना। जब मार्केट आपकी Nifty आपके यहाँ पर दो हज़ार से बाईस सौ पॉइंट आपकी डाउन है, तो आपका भी फर्ज बनता है कि यार मैं बीस हज़ार रुपये यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करूँ। और आप यकीन करिए, अगर आप ये बीस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करते हैं, मार्केट आपकी बढ़ी, चूंकि मार्केट तो बढ़ना है, आपकी Nifty बत्तीस हज़ार जाना है, ये आप तय रखिए कि बत्तीस हज़ार आपकी जाना है, हो सकता है आपको दो हज़ार पच्चीस में चला जाए बत्तीस हज़ार। तो आप खुद सोचिए कि यहाँ से अगर आपका दस हज़ार पॉइंट Nifty बढ़ने वाला है तो आपका कैपिटल भी तो वहाँ पर उतना ही ग्रो करेगा। मेरी बात आपको समझ में आ रही? Nifty बीज आपका हो सकता है यहाँ पर कितना चला जाए, साढ़े तीन सौ चला जाए, चार सौ चला जाए। तो जो आप आज वैल्यू आप बाई कर रहे हैं दो सौ साठ, दो सौ सत्तर रुपये में, तो अच्छा खासा वहाँ पर आपका एक रिटर्न जनरेट होगा। तो प्लीज़ मैं चाहता हूं कि इस दीपावली के जो भी आपका muhurat trading होता है उसमें आप कुछ न कुछ अपने पैसे को जरूर इन्वेस्टमेंट करें। और देखिए, इन्वेस्टमेंट आपको ऐसे नहीं आप सोचेंगे यार हटाओ ना क्या बाई करना, आप खुद सोचिए आपका जब लॉस होता है, आप पाँच हज़ार लॉस देने को तैयार होते हैं, दस हज़ार लॉस आपका चला जाता है, आप तब भी उसको ऑब्जर्व कर लेते हैं यार ठीक है चलो नेक्स्ट बार रिकवरी करेंगे। तो क्यों ना इसी तरह से सोच करके नहीं मेरा लॉस ही हो गया, चलो दस हज़ार और लॉस हो गया मेरा, मैं इस मार्केट में पैसा डाल देता हूँ, ठीक है, वो सोच करके आपको डालना है इसमें। और हो सकता है कि जिन लोगों का बेचारों का यहाँ पर चालीस हज़ार पचास हज़ार का कैपिटल नुकसान हो चुका है कुछ दिन में मार्केट के अंदर, उनका हो सकता है वहाँ पर रिकवरी एक साल दो साल में हो जाए। टोटल आपको भूल जाना है उस पैसे को, आप यकीन करिए आपका रिकवरी हो जाएगा। आपको पता है मैं Nifty बीज में जब Nifty बीज का टाइम एक सौ बीस रुपये चल रहा था, एक सौ चालीस रुपये, तब से मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ थोड़ा थोड़ा करके। मेरे पास जो पैसा होता है मैं बोलता हूँ चलो मेरे पास ढाई सौ रुपये है, मेरे पास हज़ार रुपये बचा, वो पैसा मैं डाल देता हूँ वहाँ पर, ठीक है, उसका खरीदता रहता हूँ धीरे धीरे। आप बोलते हैं एस I P करो, अरे एस I P से बे-, सबसे बेस्ट चीज़ आपका Nifty बीज है। एस I P में आपको कुछ नहीं मिलता। एस I P में कई बार आपके कई चीज़ें भी होती है, उसके बारे में हम कभी बाद में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आप म्यूचुअल फंड छोड़ करके इसमें क्यों नहीं घुसते हैं आप? ये जो चीज़ है आपके ओरिजिनल आपकी आंखों के सामने रहेगी, आप इसको जब मर्जी बेच सकते हैं, जब आपको पैसा की रिक्वायरमेंट हो आप बेच सकते हैं, जब मर्जी खरीद सकते हैं। तो ये चीज़ें बहुत अच्छा है। प्लीज़ आप चाहें Nifty बीज में, बैंक बीज में, जो भी आपको अच्छा लगे आप उनमें इन्वेस्टमेंट करिए। अभी आपका एम वन हंड्रेड थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, मैं उसका वेट कर रहा हूँ कि अगर वो फिर नीचे आएगा तो हम फिर उसमें पैसा डालेंगे। तो प्लीज़ इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करूंगा, काफ़ी लेक्चर हो गया। आप लोग बोलेंगे, बोले सर यही चीज़ बताना था तो आप क्यों पहले नहीं बताए। देखिए हर चीज़ बताना जरूरी है, अमल आप पर करना है कि आपको किस तरह से ट्रेड करना है। मैं चाहता हूं एज ए एक आपका भाई समझिए, चाहे जो भी आप समझते हैं, मैं चाहता हूं कि आपको थोड़ा दो चार रुपए बचे इस मार्केट के अंदर, क्योंकि अगर आप इंट्राडे करते रहेंगे तो पूरा का पूरा कैपिटल आप गवा देंगे, आप ये यकीन रखिएगा, ठीक है। मार्केट में जब तक आपसे चार से पाँच साल तक आप नहीं टिकेंगे ना, तब तक आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। आप ये बशर्ते लिख लीजिए मेरे से, अगर जब आप तीन से चार साल लगभग मार्केट में रुकना सीख जाएंगे तभी आपके पास कुछ पैसा कमाने का स्रोत बनेगा इस मार्केट के अंदर। तो उससे पहले आप अपने बैकअप संभाल के रखिए, थोड़ा सा पैसा इन्वेस्टमेंट करना बहुत जरूरी है, ठीक है। I hope आपने समझा होगा। इसी के साथ वीडियो को वाइंड अप करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। ओके, बाय बाय, एंजॉय करिए।